हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल रेसिपी पिटारा में। और आज हम बनाने वाले हैं तुरई की सब्ज़ी। तुरई की सब्ज़ी बनाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। तो तुरई की मसालेदार सब्ज़ी बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए, आइए देख लेते हैं। हमने लिया है चार से पाँच कटी हुई हरी मिर्च, आधी कटोरी धनिया की हरी पत्तियाँ, लहसुन की पंद्रह से बीस कलियाँ छोटे छोटे टुकड़ों में कटे हुए सब्ज़ी बनाने के लिए तेल, गरम मसाला, धनिया पाउडर मिक्स दो चम्मच लिए हैं, तीन बड़े साइज़ के कटे हुए प्याज और हल्दी। तुरई को हमने छील करके साफ़ पानी से धो करके थोड़े लंबे आकार में काट करके ले लिया है, जिस तरह से आप देख पा रहे होंगे। अब पैन को गरम करते हैं और तुरई की सब्ज़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। पैन गरम हो चुका है। अब इसमें तेल डाल देते हैं और तेल को थोड़ा गरम होने देते हैं। तेल देखिए गरम हो चुका है। अब इसमें सबसे पहले हम जीरा डालेंगे। जीरा हल्का चटकने लगे, हरी मिर्च डालकर, अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो लाल मिर्च पाउडर भी ले सकते हैं। लहसुन की कटी हुई कलियों को डाल करके चलाएँगे। 10 से 15 सेकेंड तक हाँ इसी तरह से चलाते रहेंगे। 10 से 15 सेकेंड लगभग हो गए हैं। अब इसमें थोड़ा सा, बिल्कुल भी आधा चम्मच हम लाल मिर्च कुटी हुई डाल देंगे। लाल मिर्च को डाल करके भी एक बार फिर से चलाएँगे और पाँच से सात सेकेंड बाद छोटे छोटे टुकड़ों में कटा हुआ जो प्याज लिया था हमने, उसको भी डाल देंगे। और प्याज को चार से पाँच मिनट तक चलाते रहेंगे, लगातार चलाते हुए हल्का ब्राउन होने तक। मीडियम टू हाई फ्लेम रखेंगे। और प्याज को थोड़ा जल्दी नरम होने के लिए इसमें हम एक चम्मच नमक डाल देंगे। फिर जब हम सब्ज़ी में नमक डालेंगे तो इस नमक के ध्यान में रखते हुए डालेंगे, नहीं तो सब्ज़ी में नमक थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा। तो हम नमक डाल देते हैं। और प्याज भी देखिए लगभग भुन चुका है, बिल्कुल भी ब्राउन लग रहा है। और अब इसमें हम मसालों को ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हल्दी डालते हैं, हल्दी पाउडर, हल्दी पाउडर डाल करके एक बार चला लेंगे। इसके बाद गरम मसाले, हमने धनिया और गरम मसाला दोनों मिक्स करके लिया है। मसाले को डालते समय चूल्हे का फ्लेम बिल्कुल भी लो कर देंगे ताकि मसाले जलने ना पाएँ। और थोड़ा सा पानी डाल करके मसालों को तेल छोड़ने तक लगातार चलाते हुए भूनेंगे। देखिए मसाला भुन चुका है और तेल भी छोड़ने लगा है। अब इसमें हम सब्ज़ी हमको जितना रसीला बनाना है, दो से तीन कप पानी डाल देंगे और पानी को उबलने देंगे ताकि पानी और मसाले पक जाएँ। देखिए हमको इतना ही बस रसा बनाना था, इसलिए हमने इतना ही पानी डाला है। पानी में उबाला गया है। अब इसमें हम एक चम्मच बेसन डाल देंगे। अगर आप चाहते हैं तो बेसन का घोल भी बनाकर डाल सकते हैं। आप चाहें तो सूखा बेसन भी डाल सकते हैं। इसमें कोई गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी। अगर गुठलियाँ पड़ भी जाती हैं तो तुरई की सब्ज़ी में अच्छी लगती हैं। देखिए मसाले और पानी एक साथ पक करके बिल्कुल भी रेडी हो गया है। अब इसे हम दो से तीन मिनट तक इसी तरह पकने देंगे। दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब इसमें हम कटे हुए लंबे आकार के तुरई की डाल करके तुरई पकने तक पकाएँगे। तुरई हमने डाल दिया है। अब इसे मसाले के साथ मिक्स कर देते हैं और फिर अलग से हमें कोई भी पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती है। तुरई इतने ही पानी से पककर रसीला हो जाता है। अब इसे हम ढक करके पकाएँगे। सब्जी को एक बार चेक कर लेते हैं। तुरई की सब्जी बन कर के बिल्कुल भी रेडी हो गई है। आ, हम इसे चेक कर लेते हैं। देखिए तुरई बिल्कुल भी पक गई है। अब इसे हम सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। इस सब्जी को आप पूड़ी पराठे या चावल के साथ खा सकते हैं। तुरई की सब्जी बनाइए, खाइए, आनंद लीजिए। और यह रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए।